हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो? आई हो बहुत अच्छे हो गए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बीन्स की सब्ज़ी। तो हमने बीन्स को धो के कट कर लिया है, साथ में हमने टमाटर, प्याज और हरी मिर्च को भी धोकर कट कर लिया है। तो और यहाँ यहाँ पे हम कढ़ाई को गर्म होने के लिए चढ़ा दिए हैं। साथ में हम इसके अंदर सरसों तेल ऐड करेंगे। सरसों तेल जैसे ही गर्म हो जाए तो उसके अंदर हम थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। जीरे से हम तड़का मारेंगे और जिस जीरा थोड़ा सा सुनहरा हो जाए तो हम इसके अंदर हरी मिर्च को डाल देंगे। हरी मिर्च थोड़ा सा चटक जाए, उसके बाद हम टमाटर और प्याज को इसके अंदर डाल के सुनहरा होने तक भूनेंगे। तो उसको सुनहरा होने देते हैं। हमारा प्याज और टमाटर हल्का भून चुका है। अब इसके अंदर हम बीन्स को डाल देते हैं और इसको अच्छे से भूनेंगे। तो इसकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनकर तैयार होती है और बीन्स बहुत ही हेल्दी हो, हेल्दी सब्ज़ी होता है। इसमें बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं। तो बच्चे को ये पसंद नहीं आता है तो लेकिन आप इस तरीके से सब्ज़ी बनाएँगे तो बच्चे आपके ज़रूर खाएँगे। तो यहाँ फ्लेम को थोड़ा बढ़ा देना है क्योंकि बीन्स में से पानी रिलीज़ होता है तो वो जल्दी सूख जाएगा और इसे कंटिन्यू चलाते हुए हमें भूनना है। तो ये अच्छे से भून चुका है। अब इसके अंदर हम मसाला ऐड करते हैं। तो यहाँ पे हमने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है और मिर्ची पाउडर, आपके सब्ज़ी के अनुसार आप मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर को डालिएगा। उसके बाद हमने इसमें एक चम्मच सब्ज़ी मसाला ऐड किया है छोटे चम्मच से। उसके बाद गरम मसाला हम थोड़ा सा ऐड करेंगे और स्वाद के अनुसार हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मसाले को इसके अंदर हम भून लेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप लोग की सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है। और यहाँ पे फ्लेम को हमें लो करना है क्योंकि जो मसाले हैं वो चिपकने लगेंगे, तो इसलिए हमें लो फ्लेम पे ही मसाले को भूनना है। तो यहाँ हमारा मसाला हल्का भून चुका है। अब इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। देख हाँ आप देख सकते हैं सिर्फ सब्ज़ी को थोड़ा सा गीला किया हमने, ज़्यादा पानी इसके अंदर नहीं दिख रहा है बस क्योंकि ये सब्ज़ी हमें ड्राई ही बनाना है। और इसको ढक के सब्ज़ी को थोड़ा देर हम पकने के लिए छोड़ देते हैं, पाँच मिनट के लिए। तो ये हाँ हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। तो देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी और परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। तो आप इस तरीके से बीन्स की सब्ज़ी बनाएं और आप चाहे तो पराठे के साथ या फिर रोटी के साथ या फिर चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं। तो मैं इसको डोंगे में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। देखिए कितनी परफेक्ट बन के तैयार हुई है। तो साथ में हम गाजर का हलवा भी बना रहे हैं आज। तो यहाँ पे हमने गाजर को अच्छे से धोकर कद्दूकस कर लिया है। तो ये देखिए हमारा गाजर एक के जी है। तो हमने ये कद्दूकस करने वाले से, ये मोटे वाले से हमने कद्दूकस किया है। आप चाहे तो बारीक वाले से भी कद्दूकस कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से कद्दूकस हो चुका है। अब यहाँ पे हमने कढ़ाई को गर्म होने के लिए तैयार चढ़ा दिया है। अब इसके अंदर हम बड़े चम्मच से एक चम्मच घी ऐड करेंगे। घी थोड़ा डालना है अच्छे से क्योंकि जो गाजर का हलवा है उसके अंदर घी और दूध का ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, उसी से टेस्ट अच्छा आता है। तो यहाँ मैं आपको क्वांटिटी दिखा देती हूँ घी पिघलने के बाद। तो आप इस तरीके से इतना अंदाज से घी डाल सकते हैं। अब इसको मैं आपको वेट में नहीं बता सकती कि कितना होगा, लेकिन छोटे कप से एक कप होगा। इसके अंदर घी, जो चाय कप आती है ना, उससे एक कप घी होगा इसके अंदर। तो हमने थोड़ा सा इसके अंदर गाजर ऐड कर लिया है। उसे अच्छे से चला लेना है, क्योंकि सारे गाजर डालने के बाद चलाने में नहीं बनेगा। तो इसलिए हमें थोड़े से गाजर को ऐड करके वहीं चला लेना, फिर उसके बाद बाहर सारे गाजर को ऐड कर देना है। और थोड़ी देर के लिए हमें इसे ढक देना है ताकि गाजर अच्छे से पक जाए। तो यहाँ हमारा गाजर अच्छे से पका नहीं था तो फिर मैंने वापस ढक दिया है। अब अच्छे से बिल्कुल पक चुका है तो बिल्कुल ड्राई हो गया है गाजर। इसके जितने भी पानी थे वो सारे सूख गए हैं। तो अब इसके अंदर हम दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ हमारा एक के जी गाजर था तो हम इसके अंदर सवा लीटर दूध ऐड कर रहे हैं। ये फुल फैट वाला दूध है, क्योंकि इसके अंदर हम खोआ अलग से नहीं ऐड करेंगे तो इसलिए हमें दूध ज़्यादा इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो खोआ ऐड करेंगे तो आप इसके अंदर दूध कम ऐड कीजिएगा। इसको अच्छे से हमें दूध मतलब बिल्कुल ड्राई होने तक इसे हमें अच्छे से पका लेना है। और यहाँ पे हमने सा बिल्कुल फ्रेश मलाई ले रखा है, जो हमारा दूध में से मलाई निकला था तो हमने ये आधे कटोरी के लगभग इसमें हमारे पास मलाई है। तो यहाँ पे देखिए हमारा थोड़ा सा ड्राई हुआ है। अब मैं यहाँ पे थोड़ा फ्लेम बढ़ा देती हूँ। ध्यान रहे, फ्लेम बढ़ाएँगे तो आपको चलाते रहना है बीच बीच में, नहीं तो फिर नीचे से चिपक जाएगा। तो चलाते हुए आप अच्छे से इसको, दूध को अच्छे से बिल्कुल ड्राई होने तक पकाते रहिए। तो ये देखिए हमारा बिल्कुल जो हलवा है ड्राई हो चुका है। अब इसके अंदर हम ये मलाई को ऐड कर देते हैं और हमने इसके अंदर चीनी भी ऐड कर दिया है। स्किप हो गया था, वीडियो पे नहीं दिख दिख पाया। तो आप इसके अंदर चीनी ऐड कर दीजिएगा और साथ में जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट है आप उसके अंदर डाल देंगे। तो बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनकर तैयार होता है इस तरीके से हलवा बनाएँ। तो यहाँ पे हमने चार इलायची को अच्छे से क्रश करके डाल दिया है। वैसे सभी के घर में हलवा बनता है गाजर का, सबका अपना अपना अलग अलग तरीका होता है बनाने का। अगर तरीका ये पसंद आए तो प्लीज़ आप ट्राई कर सकते हैं। और प्लीज़ अगर मेरे वीडियो पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को एक शेयर ज़रूर कीजिएगा और एक कमेंट ज़रूर डालिएगा ताकि हम भी आपके लिए नई नई रेसिपी बनाते रहें और हमें भी प्रोत्साहन मिले कि हम वीडियो पे आप लाइक और कमेंट करते हैं। Thank you so much watch time देने के लिए।